नमस्ते सदावत्सल्य मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों, मैं किशन आप सबका स्वागत करता हूं। शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को। चलिए बढ़ते हैं पहले डिफेंस अपडेट की तरफ। जैसे कि आप सबको पता है कि भारत का Tejas Mk1A जो प्रोग्राम है वो लगातार देरी का सामना कर रहा है। ऐसे में एचएएल ने एक बैकअप योजना बनाई है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो इस फाइटर जेट प्रोग्राम में ये आ रही है कि एफ फोर जीरो फोर इंजन की डिलीवरी में जो व्यवधान आया है उसकी वजह से ये प्रोग्राम स्लो हो चुका है। अब यहाँ पर दोस्तों एचएएल का जो Backup Plan है वो भी आप जान लीजिए, जिसमें कि उनका एक पहलू है निजी उद्योग की क्षमताओं का फायदा उठाना, जिसमें कि प्राइवेट कंपनियों को Tejas Mk1A के लिए प्रमुख असेंबली बनाने का काम सौंपा जाएगा, जैसे कि front fuselage, centre fuselage, rear fuselage, पंख और अन्य महत्वपूर्ण कंपोनेंट्स। और ये जो सहयोग है वो एचएएल की क्षमता को बढ़ाएगा और उत्पादन में कोई भी अगर कमी आती है उसे दूर करने में मदद करेगा। अगर वर्तमान में प्राइवेट कंपनियों की भी बात की जाए तो वो इस वक्त तेजस फाइटर जेट के लिए इंटरनल वायरिंग और एलआरयू को छोड़कर बेयरबोन फ्यूजलाज सेक्शन की आपूर्ति कर रही है। एचएएल ने उन्हें ये काम भी आउटसोर्स करने की योजना बनाई है ताकि प्रत्येक सेक्शन तैयार हो सके और असेंबली फ्लोर पर समय कम लगे। निजी उद्योग की भागीदारी के अलावा एचएएल के पास दो प्रोडक्शन रेट्स पर एलसीए तेजस बनाने की क्षमता भी है। बैंगलोर में कंपनी का एलसीए डिवीजन वर्तमान में हर साल आठ फाइटर जेट का उत्पादन कर रहा है, जबकि बैंगलोर में एयरक्राफ्ट डिवीजन और नासिक में मिग कॉम्प्लेक्स भी निकट भविष्य में सालाना आठ फाइटर जेट का निर्माण करेंगे। इंजन की आपूर्ति की समस्या दो हज़ार छब्बीस के अंत तक ही हल हो सकती है, इसीलिए उत्पादन क्षमता में कोई देरी ना आए, यानी कि और चीजें बनती रहें, सिर्फ इंजन को लगाना बाकी रह जाए, इसीलिए निजी उद्योगों को अब अधिक से अधिक काम सौंपा जा रहा है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। एचएएल और सैफरान के बीच जो जॉइंट वेंचर है जिसे कि सैफहेल कहा जाता है, वो अरावली नाम के हाई पावर इंजन का निर्माण देश में करेगी, जिसके लिए एक कॉन्ट्रैक्ट भी साइन हो चुका है। दरअसल ये इंजन भारत के मीडियम लिफ्ट हेलीकॉप्टर यानी कि इंडियन मल्टी रोल हेलीकॉप्टर और डेक बेस्ड मल्टी रोल हेलीकॉप्टर को पावर देगा। अब यहाँ पर दोस्तों जो अरावली इंजन है उसकी जो लागत की अगर बात की जाती है पर यूनिट की, तो वो बारह से चौदह करोड़ रुपए के बीच है और चार सौ से ज्यादा I M R H और D V M R H हेलीकॉप्टरों का विकास किया जाना है। और तीस साल की अपनी सेवा के बाद भारत को और इंजनों की जरूरत होगी। ऐसे में अरावली इंजन की जो कुल मांग है वो तेरह सौ यूनिट तक पहुंच सकती है। एचएएल और सैफरान के बीच ये जो सहयोग किया जा रहा है वो न केवल भारत में उन्नत इंजनों का उत्पादन करेगा बल्कि देश में महत्वपूर्ण टेक्नोलॉजी का भी हस्तांतरण होगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, इंडियन एयरफोर्स अपने सुखोई थर्टी एम के आई फ्लीट में स्वदेशी हथियार प्रणालियों की एक विस्तृत श्रृंखला को इंटीग्रेट करने के लिए सक्रिय रूप से काम कर रही है। डीआरडीओ ने सोलह से अठारह हथियार प्रणालियां विकसित की हैं जो कि वर्तमान में इंटीग्रेशन प्रक्रियाओं से गुजर रही हैं और इस प्रयास में जो सबसे प्रमुख खिलाड़ी है वो है इंडियन एयरफोर्स का सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट। और ये इंस्टीट्यूट सुखोई थर्टी एम के आई पर लगे विभिन्न सेंसरों, जिसमें कि इसका मिशन कंप्यूटर सिस्टम और नया विकसित हथियार प्रणालियां शामिल हैं, और इनके बीच निर्बाध कम्युनिकेशन सुनिश्चित करने के लिए ये इंस्टीट्यूट जिम्मेदार है। और ये इंटीग्रेशन इन हथियारों के सफल संचालन और वॉर सिनेरियो में उनके इफेक्टिव यूटिलाइजेशन यानी कि उपयोग के लिए महत्वपूर्ण होगा। सुखोई थर्टी एम के आई में जो हथियार इंटीग्रेट किया जाएगा उसमें सबसे पहला हथियार है गौरव, जो कि एक हज़ार किलोग्राम का ग्लाइड बम है, जो कि लंबी दूरी पर लक्ष्यों पर हमला करने में सक्षम है। और इंडियन एयरफोर्स के सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट ने गौरव को फाइटर जेट की प्रणालियों में प्रोग्राम करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, जिससे कि इसकी अनुकूलता और ऑपरेशनल इफेक्टिवनेस सुनिश्चित हुई है। इन हथियार प्रणालियों का चल रहा इंटीग्रेशन इंडियन एयरफोर्स की अपनी फ्लीट को आधुनिक बनाने और अपनी लड़ाकू क्षमता को बढ़ाने के लिए प्रतिबद्धता को दर्शाता है। और स्वदेशी टेक्नोलॉजी और विशेषज्ञता का लाभ उठाकर इंडियन एयरफोर्स विदेशी हथियारों पर अपनी निर्भरता कम कर रही है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, हाल ही में असम राइफल ने Manipur में किसी भी तरीके के दुश्मनों के ड्रोन का मुकाबला करने के लिए एंटी ड्रोन सिस्टम तैनात किया है और सुरक्षा उपायों को बढ़ाने के लिए केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी कि सीआरपीएफ के द्वारा राज्य में अतिरिक्त एंटी ड्रोन गन लगाई गई हैं। हाल ही में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर Manipur पुलिस ने कहा कि असम राइफल ने किसी भी दुष्ट ड्रोन को पीछे हटाने के लिए कुछ क्षेत्रों में एंटी ड्रोन सिस्टम तैनात किए हैं। सीआरपीएफ ने एक एंटी ड्रोन सिस्टम का परीक्षण भी किया और इसे राज्य में तैनात बलों को भी दिया गया है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, निब्बे लिमिटेड के द्वारा अब ए के दो सौ तीन राइफलें बनाई जाएंगी। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, डीआरडीओ की तरफ से एक बड़ी खबर सामने आई है, जिसमें उन्होंने कहा कि 100 किलोमीटर रेंज वाला M one interceptor missile Akash NG के एयर फ्रेम पर आधारित होगी और इसके फीचर्स होंगे डुअल पल्स मोटर और इसका एडवांस सीकर होगा जो कि प्रिसाइज टारगेट एक्विजिशन के लिए होगा। इसके अलावा 150 किलोमीटर रेंज वाली एम टू इंटरसेप्टर मिसाइल वो M R SAM air frame का इस्तेमाल करेगी और इसमें सस्टेन सॉलिड बूस्टर होगा जो कि इसकी परफॉर्मेंस को और ज़्यादा बढ़ाएगा। इसके अलावा दोस्तों 350 किलोमीटर रेंज वाली एम थ्री इंटरसेप्टर मिसाइल भी एम आर सैम एयरफ्रेम पर आधारित होगी, लेकिन इसकी विशेषता हाई थ्रस्ट बर्निंग बूस्टर होगी। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल की तरफ से उत्तम मार्क टू रडार को 26 राफेल मरीन फाइटर जेट पर जो लगाए जाने का प्लान था उसे अभी कैंसिल कर दिया गया है। दरअसल ये फैसला तब आया है जब पता चला कि इस स्वदेशी रडार को अगर 26 राफेल मरीन फाइटर जेट पर लगाया जाता है, क्योंकि इन्हें इंटीग्रेट करना काफ़ी महंगा हो जाएगा और इससे इस प्रोजेक्ट में और देरी हो सकती है। दरअसल उत्तम मार्क टू रडार वर्तमान में अपने विकास के फेस में चल रहा है, यानी कि डेवलपमेंटल फेस में चल रहा है, जिसे कि तेजस मार्क टू और मिग ट्वेंटी नाइन के पर लगाए जाने की योजना है। दरअसल भारतीय नौसेना चाहती है कि इस स्वदेशी रडार को अगर सभी प्लेटफॉर्म पर लगाया जाता है तो इससे एक बड़ी भी जो समानता है वो मिलेगी भारतीय नौसेना को। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारत की योजना है कि वो स्वदेशी हथियार सिस्टम्स को 31 M Q nine B drone में लगाएगा, जिसमें कि airborne Helina anti tank guided missile और UAV launch precision guided missile शामिल है। लेकिन कुछ रिपोर्ट्स बताती है कि जो स्वदेशी वेपन है उन्हें अभी लगाना एम क्यू नाइन बी में फिलहाल तो पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि अगर इन्हें इंटीग्रेट भी किया जाता है तो ऑब्वियस सी बात है इसमें काफ़ी ज़्यादा लागत आएगी, जिसमें कि इंटीग्रेशन और सर्टिफिकेशन भी किया जाएगा और ये भी प्रोजेक्ट और लेट हो सकता है।
चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों आठ कंपनियों को सेलेक्ट किया गया है जो कि भारतीय सेना के 4.25 लाख कार्बाइन टेंडर में हिस्सा लेंगे, जिसमें कि Jindal defence, ICOM, Bharat forge, Adani PLR private limited, Kalyani strategic system, Bharat electronics limited और स्मॉल आर्म फैक्ट्री कानपुर शामिल है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों आखिरकार इजिप्ट ने अपना रंग दिखा दिया है और इजिप्ट ने चाइना के J ten C fighter jets को खरीदने की घोषणा कर दी है और पाकिस्तान के बाद इजिप्ट यानी कि मिस्र दूसरा देश होगा जो कि J ten C fighter jets को ऑपरेट करेगा। इससे पहले हम इजिप्ट को तेजस का ऑफर कर रहे थे, लेकिन इजिप्ट क्यों लेगा भारत के तेजस को, आप समझ चुके हैं। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों डीआरडीओ अब जल्द ही इंडस्ट्री पार्टनर को चुनने वाला है जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक लॉन्चर सिस्टम को डेवलप करेंगे डीआरडीओ के साथ मिलकर। बता दें कि इसके जरिए मैक सिक्स स्पीड तक का जो प्रोजेक्टाइल है उसे भी दागा जा सकता है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। लॉकहीड मार्टिन की तरफ से घोषणा की गई है कि उनकी Mako multi mission hypersonic missile तैयार की जा रही है, जिसे कि F twenty two, F thirty five, F fifteen E X, F sixteen और एफ ए एटीन सुपर हॉर्नेट में इंटीग्रेट किया जाएगा। साथ ही लॉकहीड मार्टिन की तरफ से कहा जा रहा है कि वो इस हाइपरसोनिक मिसाइल को एक्सपोर्ट भी करेंगे। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। एक बार फिर दोस्तों यमन के हूती विद्रोहियों ने अमेरिका को तगड़ा झटका दे दिया है। हूतियों की तरफ से दावा किया जा रहा है कि उन्होंने अमेरिका के एम क्यू नाइन ड्रोन को मार गिराया है। हालांकि अमेरिका ने इसके जवाब में हूती विद्रोहियों पर कई हमले भी किए हैं, लेकिन किसी ने इनका फोटो और वीडियो जारी नहीं किया है। तो आप देखिए दोस्तों एम क्यू नाइन जिसे हम खरीद रहे हैं वो कितना ताकतवर है, इसे आसानी से हूती लोग गिरा रहे हैं। तो भारत को एक बार फिर से पुनर्विचार करना चाहिए इस डील पर। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों। दोस्तों पाकिस्तान के J F seventeen fighter jet ने भारत के तेजस को पछाड़ दिया और ये पछाड़ना हालांकि ताकत के मामले में तो नहीं है, लेकिन एक्सपोर्ट के मामले में आप समझ सकते हैं, क्योंकि J F seventeen fighter jet को दो देश खरीद चुके हैं और कई और देश खरीदना चाहते हैं, लेकिन तेजस को एक भी एक्सपोर्ट ऑर्डर नहीं मिला। और आपने देखा होगा कि जैसे मैंने अभी बताया भी आपको कि मिस्र ने चाइना के J ten C fighter jet को खरीद लिया है, तो यहाँ पर हमारी स्थिति अभी उतनी मजबूत नहीं है। तो फिलहाल ये थे अभी तक के टॉप डिफेंस अपडेट। वीडियो के सामने कोई प्रश्न जवाब है आपको कोई सवाल है कमेंट सेक्शन में लेकर जरूर पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।